A very good morning friends, welcome to the new vlog and it's a bright sunny day today. Sunday है और संडे को आज कोई काम था नहीं तो सुबह सुबह निकल पड़े बाइक्स लेके। और today I have two best bikes in their segment, KTM Adventure 390 and Interceptor 650। काफ़ी सारे मेरे पास DMs और कमेंट्स आते हैं कि यार पहले आपके पास 390 एडवेंचर थी, आपने सेल करके interceptor 650 क्यों परचेस करी। और काफ़ी लोग confused भी रहते हैं कई बार KTM Adventure 390 और interceptor 650 में। So here we have both the bikes today, so we gonna review the bikes. मतलब प्रॉपर ऐसा कोई रिव्यू नहीं बनाएंगे क्योंकि बाइक्स काफ़ी लोगों को इनकी नॉलेज है, काफ़ी लोगों को इनके स्पेसिफिकेशंस पता है। अब ये नहीं बताऊंगा मैं आपको कि इसका टायर साइज़ क्या है, इसका टायर साइज़ क्या है। हम एक ओनरशिप रिव्यू जानेंगे आज। इंटरसेप्टर ओनर तो मैं खुद हूँ तो मैं आपको बताता ही रहता हूँ। आज हम ओनरशिप रिव्यू जानेंगे KTM Adventure 390 का and what is the performance of the bike. और मिलते हैं जल्दी से ओनर से। सो आज है मेरे साथ Shailesh Pandey ji and Pandey ji is a good friend of mine.
Hello Sunny भाई,
हम लोग 2020 में KTM adventure group में मिले थे, काफ़ी सारी राइड हमने साथ में करी, ट्रेल्स करे। उसके बाद हम लोग ग्रुप से थोड़ा एग्जिट हो गए क्योंकि बाइक चेंज कर ली थी। And Pandey ji, how are you?
I am doing fine and thanks for inviting भाई, and hello to all your viewers.
काफ़ी टाइम से प्लानिंग थी। हाँ जी, अरे कोई बात नहीं। Pandey ji का भी चैनल है, चैनल का नाम बता दो पांडे भाई।
Road Addict YouTube पे
road एडिक्ट। और अगर आपको एडवेंचर ट्रेल्स देखने हैं, गो एंड वॉच there. इतनी अच्छी ऑफ रोडिंग और वो करते हैं ना, अभी तो मैं क्या बोलते हैं उसको ऊपर जंप्स वगैरह बहुत अच्छे करते हैं।
<laughs> जंप।
मैं तो देख के ही हिल गया था एक बार। और अब पांडे जी से जानते हैं इनकी KTM Adventure 390 के बारे में थोड़ा सा, कि मतलब कितना टाइम हो गया लिए हुए, क्या क्या दिक्कतें आई, service cost and everything. Basically it will be an ownership review. तो शुरू करते हैं, पहले थोड़ी सी बाइक दिखा देता हूँ आपको। So here we have both the bikes. और पांडे जी की KTM जो है प्रॉपर एक बिग बाइक का फील देती है because of the crash guards and everything, और काफ़ी अच्छी मेंटेन कर रखी है। अभी जानेंगे कि कितने किलोमीटर चल चुकी है बाइक और सब चीज़ें इसके बारे में। एंड the crash guards जो उससे मैच कर रहे हैं ऑरेंज से, it looks quite amazing. और रिसेंटली टायर्स भी अपग्रेड करे हैं इन्होंने, पिरेली टायर्स के बारे में भी जानेंगे। इधर तो अपनी इंटरसेप्टर है ही, तो देर नहीं करते हैं ज़्यादा से, बिना टाइम वेस्ट करे हुए will switch over to Pandey ji now. तो पांडे जी, सबसे पहले तो आप मेरे को ये बताओ कि KTM Adventure 90 जब आपने परचेस करी तो इससे पहले what were you riding, मतलब इससे पहले क्या राइड कर रहे थे?
मेरे पास उस टाइम दो बाइक्स थी, एक हिमालयन थी मेरे पास में BS4 non ABS, और दूसरी जो बाइक थी मेरे पास उस टाइम थी ट्रायम्फ टाइगर 800 XC 2014 model थी।
अच्छा, क्या बात है सर।
हाँ, तो जो मुझे लाइट मोटरसाइकिल में अच्छा लगता है कि जो एक जो एक अप्रोचेबल होती हैं, वो आप कहीं पे भी लेके उतर सकते हो।
<laughs>
टाइगर के साथ वो थोड़ी प्रॉब्लम्स थी, वो थोड़ा सा Heavy weight, top heavy थी, वो बहुत ज़्यादा इश्यूज़ थे।
Because of the heavy weight.
तो और मुझे कहीं ना कहीं था कि मुझे एक बाइक रखनी है, मैं दो बाइक के चक्कर में नहीं पड़ना। और मार्च में मैंने उठाई थी 2020 में, मार्च में, जस्ट लॉकडाउन के टाइम से शायद एक महीना पहले हमने साथ में ही ली थी इनफैक्ट।
हम लोगों ने साथ ही ली थी, थोड़े थोड़े 2-3 महीने के गैप में ली थी हमने।
हाँ हाँ, तो KTM थी, I am KTM fan boy, मुझे बहुत पसंद है, स्पेशली ये इंजन।
तो भाई KTM की कोई बुराई नहीं करेगा कमेंट्स में, ध्यान रखना।
<laughs>
<laughs>
तो जस्ट because KTM और एडवेंचर 390 करीब 3 साल से इसका हाइप था इंटरनेशनल मार्केट में, इंडियन मार्केट में कि आने वाली है।
बहुत टाइम से था सर, बहुत लोग वेट कर रहे थे और बाइक सेल भी बहुत ज़्यादा हुई है।
हाँ, बहुत ज़्यादा हुई है। तो ये रीज़न था मेरा इसे लेने का। KTM की थ्रू आउट एक लेगेसी ही डर्ट बाइकिंग में है, जैसा सबको पता है।
हाँ जी,
तो ये कहीं ना कहीं जब आप इसे लेके ऑफ रोड जाते हो ना, तो ये आपको बहुत ज़्यादा इंस्पायर करती है बाइक कि मुझे और पुश करो और हार्ड रेव करो, मुझे लेके जाओ, बिल्कुल कॉर्नरिंग करो, सारी चीज़ें करो ऑफ रोड में जो भी चीज़ें होती है, स्लाइड्स करो। तो ये बाइक कहीं ना कहीं मतलब नेक्स्ट लेवल एक ऑफ रोडिंग में आ जाती है। हिमालयन अच्छी है, हिमालयन कंफर्ट में मैं देखता हूँ उसे, कंफर्ट में इससे थोड़ा बेटर है, because Himalayan के सस्पेंशन इससे बेटर है, वो कंफर्टेबल आपको लगते हैं, आप पूरे दिन डिफिकल्ट पैचेस पे आप उसको चला सकते हो, टूरिंग कर सकते हो।
हाँ जी,
इसका क्योंकि रियर सस्पेंशन बहुत स्टिफ है, रोड पे अच्छी हैंडलिंग देने की वजह से इसको बहुत स्टिफ बनाया सस्पेंशन को। बट हर चीज़ के देखो कहीं ना कहीं प्रोज एंड कॉन्स तो होते ही हैं।
हाँ जी।
बट ओवरऑल मुझे बाइक बहुत ज़्यादा पसंद है, जस्ट because इसके पावर और टॉर्क जो है इस बाइक में।
पावर तो ट्रिमेंडस पावर, क्योंकि मैं भी KTM adventure पहले चलाता था, पावर के मामले में तो KTM में कोई शक ही नहीं है।
बिल्कुल
बाकी मेरे को स्विच करना था ट्विन सिलेंडर पे, that was the only reason. मगर मेरे को बाइक से पांडे जी सच बताऊं कभी कोई शिकायत नहीं रहे। परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें, क्योंकि बोथ are different segments. अभी काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते हैं कि यार KTM adventure 390 लें, हिमालयन लें या फिर interceptor 650 लें, क्योंकि कहीं ना कहीं जो प्राइस रेंज है इनका कुछ पास ही आता है।
एग्जैक्टली, मतलब बाइक्स अपने आप में बहुत डिफरेंट सेगमेंट की मोटरसाइकिल्स हैं, आप कंपेयर कर सकते हो सिर्फ प्राइस पॉइंट पे, because somewhere around वही 3.5 से 4 लाख के बीच में।
हाँ जी,
ये तो अब क्या 385 की पड़ रही है नई वाली ऑन रोड।
385 की है और इंटरसेप्टर आपकी 325 से शुरू हो जाती है।
हाँ, बट वो 4 लाख तक टच करने लगते हैं जो इसके ऊपर वाले मॉडल।
हाँ, अंडर 4 लैक्स आ जाती है मतलब दोनों।
जी जी, तो आप सिर्फ प्राइस पॉइंट में इसको कंपेयर कर सकते हो, अदरवाइज इंजन की configuration, the way both the bikes are built, suspension, सारी चीज़ें, वो रोडस्टर है एक तरीके से, टूरर है, ये आपकी एडवेंचर टूरर है, तो दोनों में कोई वैसे कंपैरिजन नहीं है अदर देन प्राइस पॉइंट।
suspension, हाँ जी। तो दोनों bikes KTM Adventure 390 and Interceptor 650 are here. और पॉइंट बाय पॉइंट हम लोग कंपेयर तो नहीं कर सकते देखो, क्योंकि बोथ बाइक्स are in a different segment. दोनों डिफरेंट सेगमेंट्स की बाइक्स हैं। अगर हम सिर्फ प्राइस को लेके देखें तो प्राइस का कंपैरिजन हम कर सकते हैं, मगर specs, suspension, everything is totally different. अब जैसे शुरू करते हैं हम प्राइस से, तो इंटरसेप्टर शुरू होती है हमारी 3 के आसपास से शुरू हो जाती है, 310, 315। KTM adventure
Delhi में कॉस्ट करिए अराउंड 3.85 ऑन रोड।
3.85, मतलब under 4 lakhs you will get both these bikes. अब बात कर लेते हैं टायर्स की। तो इंटरसेप्टर में जो सबसे बड़ा, मैं इसको ड्रॉबैक तो नहीं कहूँगा एग्जैक्टली, क्योंकि बाइक का जो स्टाइल है, सारी चीज़ें वो स्पोक्स के हिसाब से हैं, तो we get the spokes. और हमें हमेशा आपको पता ही है जो पंचर है उसका डर रहता है। अभी भी एक इंटरसेप्टर पीछे पंचर हो चुकी है, हम लोग वेट कर रहे हैं। <laughs> और KTM adventure 90
ये तो because adventure bike है तो 19 का फ्रंट इसमें है, उस हिसाब से।
19 फ्रंट और स्पोक्स, तो you just have to carry a puncture kit and you are sorted. Now will come to the handling part. Handling part दोनों का कंफर्टेबल है बाइक के हिसाब से। इसका प्रॉपर जो आपका रोडस्टर है उसका थोड़ा सा एडवेंचर लुक में है, थोड़ा ब्रॉड है हैंडल बार और थोड़ा सा अपराइट है टू गिव you that जो एडवेंचर बाइक फीलिंग। और Pandey ji, let's talk about the service cost. कितना सर्विस कॉस्ट आ जाता है आपकी बाइक का?
पेड सर्विस में समवेयर अराउंड 2500, 2600, और जब तक फ्री थी तब तक विद इन 2000 हो जाता था इसका।
तो service cost approximately between 2500 to 3000 इसके बीच में ही आता है। और इसका पांडे जी, तो सर्विस कॉस्ट दोनों का लगभग बराबर ही है।
इसका भी 2500 अराउंड है, 2500
और both bikes are quite different, similar है सिर्फ प्राइस रेंज में, और वो भी बहुत ज़्यादा सिमिलर नहीं है। अप्रॉक्सीमेटली मेरे ख्याल से 50,000 के आसपास का फ़र्क होगा।
डेफिनेटली।
ये 50,000 ज़्यादा महंगी पड़ती है उससे। और बाकी तो अब जैसे एडवेंचर 390 के साथ ये रहता है, you have that thing and you can take it to off roading, you can take it anywhere. मगर इंटरसेप्टर के साथ ऐसा नहीं है, आप इसको हर जगह नहीं ले जा सकते।
नहीं, दोनों अलग बाइक हैं, वो थोड़ा रेट्रो क्लासिक है, आपको टूरिंग के लिए उस हिसाब से बनाई है royal enfield ने। ये प्रॉपर एक न्यू एज आप कह सकते हो एडवेंचर मोटरसाइकिल है, तो इसमें वो आपको थोड़ा सा एडवांटेज मिल जाता है।
अच्छा, जब आप हाईवे पे क्रूजिंग करते हो पांडे जी, तो मतलब क्या स्पीड रहती है आपकी, कितने तक मतलब you feel comfortable? देख यहाँ तक मैं कंफर्टेबल हूँ, इसके आगे मैं जाऊँगा तो मेरे को मतलब इंजन पे थोड़ा सा इफेक्ट आ रहा है।
मेरी बाइक top speed 165 जाती है, बट जब मैं टूरिंग करता हूँ because luggage रहता है मेरे साथ में, तो जो मैं मेंटेन करता हूँ that is around 100 110 में, उससे ऊपर वैसे भी नहीं जाता because वैसे भी एक हाईवे पर रिस्क रहता है।
तो मतलब ये 100, 110, 120 कंफर्टेबल स्पीड है, उसके कोई इंजन वाइब्रेशन वगैरह?
मुझे उससे नीचे चलाने में प्रॉब्लम होती है, <laughs> बाइक ऐसा लगता है स्टॉल करने लगेगी। उससे ऊपर आप ले जाओ 140 तक भी आप टूर करो अगर बहुत अच्छी, जैसे मैं एक्सप्रेस वे पे जा रहा था एक बार लखनऊ, तो 140 तक भी मुझे एकदम बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल लग रही थी, बट थोड़ा सा सेफ्टी के सोचते हुए 100 110 तक, और उस पर माइलेज भी बहुत अच्छा मिल जाता है।
हाँ जी, माइलेज भी वही मैं करता हूँ जब भी मैं टूरिंग करता हूँ, क्योंकि मेरे साथ लगेज होता है, क्योंकि मैं लॉन्ग टूरिंग करता हूँ, आपको पता ही है। तो I also maintain the speed of near about 110, 120, 100 तक भी चला जाता हूँ कई बार। ये तो जाती है 170, 175 तक आराम से जाती है, मगर it's not recommended यार, हम टूरिंग कर रहे हैं, कोई जाके छू के वापस नहीं आना है।
टूरिंग कर, और मेजर खर्चा हम लोगों का टूरिंग में फ्यूल का ही होता है, तो उसको भी सोचना है।
फ्यूल का ही होता है, तो माइलेज भी अच्छा आता है। तो टॉप स्पीड के हिसाब से भी दोनों बाइक्स ऑलमोस्ट सिमिलर हैं। बाकी इंजन में काफ़ी फ़र्क है, वो सिंगल सिलेंडर है, this is a twin cylinder. तो स्मूथनेस की अगर मैं बात करूँ तो स्मूथनेस तो पांडे जी थोड़े नंबर बाइक ही थे, स्मूथनेस में थोड़े नंबर मारेगी।
<laughs> डेफिनेटली सारे मार्क्स वहाँ जाएंगे।
ऑफ रोडिंग में मार्क्स उसको, स्मूथनेस में थोड़े से इसको भी दे दो।
इसमें दुनिया जहान की वाइब्रेशंस हैं, फुट पैक से लेके लीवर तक, हैंडल बार तक सब कुछ हिलता रहता है। बट मतलब हाँ, मतलब वो है problem because being a single cylinder और 375 सीसी का है।
सर सिंगल सिलेंडर है, मगर ये देखो ना, आपको काफ़ी आपके जो होराइजन्स हैं काफ़ी ओपन हो जाते हैं, आप you can take it anywhere.
मैं नॉर्थ ईस्ट में सोलो कर रहा था ट्रिप, और वहाँ मुझे ये एडवांटेज था कि जो भी नैरो ट्रेल दिख रही थी या कहीं पे भी रिवर क्रॉसिंग के आसपास जाना है वहाँ पे, तो कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, बस आप डायरेक्शन चेंज करो और कहीं पे भी निकल जाओ।
That's it is the best thing about KTM Adventure 390।
ये Correct.
बाकी स्पेसिफिकेशंस में हम लोग ज़्यादा नहीं घुस सकते क्योंकि अभी इतना टाइम भी नहीं है। I think everyone knows their specification. Bikes काफ़ी टाइम से मार्केट में और स्पेसिफिकेशन सबको इनकी पता ही है। मेन पॉइंट आता है जब आदमी कंफ्यूज होता है प्राइस को लेके, तो अगर आपका price budget between 3 to 4 lakhs है, then you need to decide that why are you getting the bike, आपका पर्पस क्या है बाइक से। अगर आपको एडवेंचर ट्रेल्स करने हैं, you want to do off roading, you want to go on adventure trails, off roading patches, then definitely go with KTM Adventure 390। If you are doing more of touring, highway riding कर रहे हैं अगर, then you can go with Interceptor 650, क्योंकि हाईवे राइड की जो क्वालिटी रहती है it's really awesome. You can cruise at 140 145। अभी जब मैं आयरन बट राइड कंप्लीट करके आया था, उस पर हम लोग रात के टाइम 140 145 पे आराम से क्रूज़ कर रहे थे विदाउट एनी वाइब्रेशन। 140 150 पे भी ज़ीरो वाइब्रेशंस, इंजन बहुत स्मूथ है। और सबसे बड़ी चीज़ आरई का जो नेटवर्क है, नेटवर्क तो खैर KTM का भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी जगह आपको KTM service centres मिल जाते हैं।
बहुत अच्छा है,
हम जैसे हम लद्दाख जा रहे हैं, कहीं पे जा रहे हैं, तो हमको ये रहता है यार बाइक कहीं पे ब्रेक डाउन हो जाए, कुछ हो जाए, सर्विस सेंटर कहाँ मिलेगा। बट आरई तो आप जहाँ पे देखो वहीं पे आपको आरई मिल जाएगा। KTM का भी काफ़ी सर्विस सेंटर अच्छा हो गया अब।
बहुत अच्छा है। मेरे को अभी तक कोई दिक्कत नहीं हुई है, नॉर्थ ईस्ट वगैरह सारा मैं करके आया हूँ इसे। तो
नॉर्थ ईस्ट करके आए पांडे जी, पूरा नॉर्थ ईस्ट करा था और इसी बाइक पे कोई प्रॉब्लम नहीं। और कितनी चला दी आपने बाइक?
मेरी चल गई अराउंड 22K होने वाली है, 21 हो चुकी है,
21,000।
चल चुकी है <laughs> 2 साल में।
अच्छा <laughs> बहुत चला दी।
लॉकडाउन कोविड सिचुएशन नहीं होता तो शायद 30 कर चुका था मैं अभी तक।
तो माइलेज की बात कर लेते हैं थोड़ी सी, ये क्योंकि मेजर ना बुलेट पॉइंट्स हम लोग कैप्चर कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
प्राइस हो गया, कंफर्ट पे आएंगे अभी। अभी माइलेज की बात करते हैं। माइलेज मतलब क्या दे देती है सिटी में और हाईवेज पे?
सिटी में जो मेरे को मिलता है अराउंड 26-27 में इसे निकाल लेता हूँ, और हाईवे पे अराउंड 30-31 इतना ही डिफरेंस रहता है।
तो माइलेज के मामले में again marks goes to KTM Adventure 390। हमारी बाइक का इतना माइलेज नहीं आता, ये ऐसे देती है 20-21। हाईवे पे आप अगर 90-100 तक जाते हो तो 24-25, इससे ज़्यादा नहीं। लद्दाख ट्रिप पे मेरा 25.5 का माइलेज था, वो भी रफ कैलकुलेटेड था। Now let's talk about the comfort. Comfort कैसा है, सीट कैसी है,
सीट अच्छी है, फ्रंट से नैरो है, पीछे से विड्थ अच्छी दी है कंपनी ने। एंड
मतलब कितने किलोमीटर बाद दुखने लगती है?
<laughs> 500 किलोमीटर तक अगर आप जा रहे हो तो आपको कोई आफ्टर मार्केट फेगो फ्लोट या किसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है, आफ्टर मार्केट सीट्स की आपको ज़रूरत नहीं है।
<laughs>
500 किलोमीटर के बाद आपको लगता है कि हाँ खड़े हो जाएं थोड़ा बाइक से।
हमारी बाइक में 500 तक भी नहीं जाता है। स्टॉक सीट की बात कर रहा हूँ मैं। 150 किलोमीटर बाद आपको लगेगा या तो सीट चेंज कर लूँ या फिर कहीं रुक जाऊँ, थोड़ा सा रेस्ट ले लूँ। That's why I have got the Sahara seat and it's really an awesome seat. मैंने अभी भी सीट ली है सहारा सीट से, मैं खुद परेशान था क्योंकि लॉन्ग राइड पे निकल तो जाता था मगर 150-200 किलोमीटर बाद छोटा सा पिट स्टॉप लेना पड़ रहा था क्योंकि बहुत स्ट्रेन पड़ रहा था पीछे।
बिल्कुल।
तो अभी तो I am really happy. तो सीटिंग की बात करें तो जो स्टॉक सीट आती है KTM के, क्योंकि पहले भी मैं KTM चलाता था, तो it's quite comfortable 500-600 kilometre तक।
राइट।
बाकी उसके बाद it's your choice अगर you want to modify the seat और एनीथिंग। बाकी कंफर्ट हो गया, suspension travel, obviously suspension travel में KTM adventure shines क्योंकि उसका ट्रैवल सस्पेंशन काफ़ी अच्छा है। इंटरसेप्टर का थोड़ा सा सॉफ्ट साइड पे रहता है।
ट्रेल राइड पे वैसे नॉर्मल यूजेज में तो बहुत अच्छा है, बट जैसे मैं कभी कभी इसको ट्रैक वगैरह पे लेके जाता हूँ, जंप्स वगैरह लेते हैं, वहाँ पे सस्पेंशन ट्रेवल कम पड़ जाता है इसका। जब भी आप लैंड करते हो, लैंडिंग ऑब्वियसली रियर व्हील पे ही होती है, बट जब आप आगे आते हो तो पूरा नीचे कंप्रेस कर जाती है बाइक।
अच्छा,
तो वहाँ एक फील, ऑल दो उस काम के लिए बाइक नहीं है, हम ज़्यादा इसको कुछ यूज़ कर रहे हैं इसकी पोटेंशियल से ऊपर ले जा करके।
हाँ जी,
एंड फ्रंट इसका सॉफ्ट है, रियर इसका स्टिफ है, जो इस बाइक का मैं बताना चाह रहा हूँ।
अच्छा। फ्रंट सस्पेंशन की अगर बात करें तो इंटरसेप्टर का भी सॉफ्ट है। अब काफ़ी लोग क्या करते हैं, जो हमारा सस्पेंशन का ऑयल होता है, ऑयल को हम लोग चेंज कर दें तो थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। एक ग्रेड ऊपर का ऑयल डाल दिए तो थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। वो सब चीज़ें तो बात की बात है, हम अभी बात कर रहे हैं खाली जो स्टॉक आता है। तो सस्पेंशन हो गया हमारा, कंफर्ट हो गया, प्राइस हो गया, माइलेज हो गया, और बाकी जो कैपेबिलिटीज़ हैं I think everyone knows capabilities of both these bikes. तो हमने I think काफ़ी पॉइंट्स कवर कर लिए, प्राइसिंग हमने कवर कर ली और हमने कवर कर लिया इसका कंफर्ट, जो सीटिंग है, सस्पेंशन, और जो मेन डिफरेंस है इंटरसेप्टर का सबसे बड़ा ड्रॉबैक मैं ये कहूँगा स्पोक व्हील्स। काफ़ी जगह ये चीज़ अच्छी भी लगती है क्योंकि स्पोक्स एक तो देखने में अच्छे लगते हैं और मोर ड्यूरेबल होते हैं, मगर एक डर रहता है यार कि पंचर हो गया टूरिंग पे ना, तो कम से कम आपके 2 घंटे तो गए। So you have to carry a extra tube. मैं एक्स्ट्रा ट्यूब कैरी करता हूँ, हालांकि मैंने फार्मूला एक्स डाल रखा है, मगर वो एक 100% सॉल्यूशन नहीं है। इसमें यह है कि बेनिफिट है, अलॉयज़ हैं, आपको एक पंचर किट कैरी करनी है, 5 मिनट का काम है, पंचर लगाया और चल दिए। तो टाइम यहाँ पे बहुत वेस्ट होता है अगर इंटरसेप्टर में पंचर हो जाता है। वेट कितना है बाइक का आपकी?
178 किलो।
तो यहाँ पे अच्छा है, 178 है, ये बहुत है भैया, हाथी है बहुत बड़ा। तो आपको आगे पीछे करनी हो तो इंटरसेप्टर ओनर्स को पता ही है कितनी दिक्कत होती है। तो काफ़ी सारी चीज़ें, तो मतलब कुल मिला के ये है कि यार दोनों बाइक्स बहुत अलग हैं, इन बाइक्स को हम कंपेयर नहीं कर सकते। बस हम अपना रिव्यू बता सकते हैं जो हमने आज बताया कि मैं ये फेस कर चुका हूँ, वो ये फेस कर चुके हैं। तो let's come to a conclusion. If you have a budget of like 380, 385 and you're looking for a bike which you can take it anywhere, like off-road trails, highway touring भी आराम से कर सकते हैं सब चीज़ें, then you can go with KTM Adventure 390. But if you want a smoother engine, refined engine, और आपको अच्छी top speed भी चाहिए और अच्छा सर्विस नेटवर्क एंड एवरीथिंग, और बहुत ही प्रॉमिसिंग इंजन है इसका, कि सच बता रहा हूँ यहाँ पे मतलब थोड़ा सा बायस हो रहा हूँ मैं, मगर यह है कि इंजन KTM Adventure का और अगर हम इसका कंपेयर करें तो आरई ने इंटरसेप्टर में बहुत अच्छा इंजन दिया है, it's a world class engine. बाकी ऑफ रोडिंग में I think KTM shines out, it Interceptor can not beat KTM। Off roading की अगर हम बात करें, वो रॉ ग्रंट जो आपको ऑफ रोडिंग में मिलता है, अगर आप ऑफ रोड ज़्यादा करते हैं then definitely Interceptor is not your bike.
वो रॉ ग्रंट बिल्कुल जो आपको हाँ
अगर आप टायर की बात ले लें, टायर्स भी इसके ऑफ रोडिंग वाले नहीं आते। अभी मैंने रैल को डाले हैं, मगर जो नॉर्मल टायर्स आते हैं स्टॉक, वो ऑफ रोडिंग वाले नहीं है। सस्पेंशन ट्रैवल सस्पेंशन भी ऑफ रोडिंग वाला नहीं है। नॉर्मल छोटा बहुत आप लोग कर सकते हैं, मगर for those trails and all this bike is not meant for it. ठीक है जी, तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और I hope आप लोगों को पसंद आया।
बिल्कुल
तो again now it's your choice, you want to go with KTM Adventure 390 और interceptor, both are different bikes. क्यों पांडे जी, है ना?
बिल्कुल सही बात कही है आपने।
तो पांडे जी करते हैं वीडियो को एंड है, जल्दी से मिलते हैं।
बिल्कुल।
If you like the video then don't forget to like, share and subscribe. Subscribe कर लिया करो भाई। और अनुज भाई, thanks a lot for shooting us today.